हाय गाइस, अभी एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि कुछ स्टूडेंट्स जो कि इस बार कोटा में अभी हैं और चले गए थे पिछले कुछ महीनों में कोटा में, और अभी जैसा कि आपको पता है कोचिंग सारी बंद हो चुकी है कोटा के अंदर, तो उनके पास एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है फ़िलहाल जो कि है कि वापस आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। और उसके अलावा बहुत सारे स्टूडेंट्स जो अभी जाने की भी मकसद से अभी मन बनाए हुए थे पिछले एक महीने में, तो उनको भी बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि अब हमें जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। तो चलिए पहला पॉइंट हम बात करते हैं कि पहली चीज़ अभी पाँच से छः दिन के लिए अगर मैं एमपी की बात करूँ, सिंस I live in MP, तो अभी पाँच से छः दिन का lockdown लगा हुआ था। पहले तो सैटरडे संडेज का लगाया, फिर नाइट कर्फ्यू तो पहले से ही चल रहा था, उसके बाद ये अवधि अचानक से बढ़ा दी गई और करीबन करीबन ये दस बारह दिन के लिए बढ़ाई है। अभी उन्नीस तारीख तक था सबसे पहले और अभी लगभग बाईस तारीख तक कुछ ज़िलों में एमपी के ये बढ़ाई गई है। और न केवल ऐसा एमपी में है बल्कि महाराष्ट्र में भी आप पिछले कुछ समय में देखेंगे कि lockdown सैटरडे संडेज़ को और बाकी दिनों में भी थोड़ा थोड़ा बढ़ाया गया है। दिल्ली में भी ऐसा सेम किया गया है। और इसके अलावा तो ये जो सारे देश भर के जितने भी राज्य हैं उन सभी में lockdown की अवधि बढ़ाई जा रही है, तो संभावना ये है कि आगे भी। दूसरा जो रीज़न है कोचिंग, कोचिंग उनतीस अप्रैल तक और तीस ऑलमोस्ट समझ लीजिए कि पूरे अप्रैल भर कोचिंग बंद है। तो वैसे भी एक जो मेजर रीज़न होता है कि कोचिंग खुली हो तो आपको अटेंड करना चाहिए, तो वो नहीं है। अब ऑनलाइन coachings हैं तो वो आप अपने घर से भी अटेंड कर सकते हैं और वहाँ पे अपने रूम पे बैठ कर भी अटेंड कर सकते हैं। दोनों ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है। लेकिन coachings तो जो है फ़िलहाल सारी बंद हो चुकी हैं, इसका मतलब you have no reason कि आपको कोटा के अंदर रहना बाधित ही है। तो दूसरा पॉइंट ये था। तीसरा ये है कि इस बार जो ज़्यादातर मैंने देखा है और पर्सनली मैंने ये पर्सनली भी फील करा है और ऐसी बातें भी बहुत सुनने को मिल रही हैं, चाहे वो सोशल मीडिया हो या फिर मेरे आसपास के ही लोग क्यों ना हो, सभी ये बोल रहे हैं कि इस बार एक व्यक्ति को अगर किसी फैमिली में हो रहा है तो बहुत हद तक संभावना है कि फैमिली के सारे मेंबर्स को हो रहा है, यानी कि सारे मेंबर्स ऑलमोस्ट आप कह लीजिए एटी टू नाइन्टी परसेंट लोग आ, को ये चीज़ फैल रही है अगर एक को हो जाती है। इसका मतलब यह है कि ये ज़्यादा कंटेजियस है और इसका इफेक्ट जो है वो सब पे देखने को मिल रहा है। तो अगर हम वही बात करें हॉस्टल्स और पीजी की, तो वहाँ पे भी संभावना है कि अगर एक को होता है तो सारे ही मेंबर्स को हो जाए, तो ये भी एक रीज़न है। चौथी, अब अगर आप इस ग्राफ को देखेंगे पिछले एक साल में कोरोना के जितने भी केसेस बढ़े हैं, तो पिछले साल जो ग्राफ था वो बहुत ज़्यादा थोड़ा कह लीजिए कि उसका जो ढाल होता है, जो जो प्रवणता होती है, यानी कि कितना ज़्यादा एक्सपोनेंशियली वो राइज कर रहा था स्पीड से, तो वो उतनी ज़्यादा नहीं थी जितनी कि इस साल है। और इस साल आप देखेंगे कि अभी एक दो हफ्ते पहले ही जो केसेस एक लाख और एक लाख के नीचे थे वो अभी अभी एकदम से ही दो लाख और अब ऑलमोस्ट आने वाले दिन, साल सॉरी दिनों में तीन लाख पर डे क्रॉस कर जाएंगे। तो इस, ये ज़्यादा एक्सपोनेंशियल ग्राफ हो रहा है। इसका मतलब ये है कि चांसेस ज़्यादा हैं कि बहुत सारे लोग इसमें जो है वो इसके संपर्क में आ सकते हैं और इन्फेक्ट हो सकते हैं इस वायरस से। तो ये भी एक रीज़न है कि इस बार चांसेस ज़्यादा हैं जितने कि लास्ट ईयर नहीं थे। लास्ट ईयर फिर भी रेट काफ़ी अच्छा था और तिरसठ सत्तर तक जा कर के रुक गया था। इस बार दो लाख तिरसठ पे भी नहीं रुका है और अभी ये बस इनिशियल फेज है अभी और आगे भी जा सकता है।
प्लस एक और चीज़ है कि इस बार अपनी इंडिया में ना बहुत सारी फैमिलीज़ ऐसी होती हैं जो कि टेस्ट कराने नहीं जाती हैं, तो ये डेटा रॉन्ग हो सकता है, क्योंकि मुझे लगता है इससे ज़्यादा ही केसेस होंगे, क्योंकि बहुत सारी फैमिलीज़ ऐसी होती हैं जो ट्रस्ट में चेक करवाने भी नहीं जाते हैं, बहुत तरीके के डर उनको लगे रहते हैं। और देखें अगर हम पाँचवा पॉइंट कि बाय चांस मान लीजिए पिछले साल जो 63,000 केसेस पर डे तक पहुँचे थे, उस समय भी ऑक्सीजन की शॉर्टेज नहीं हुई थी, बेड्स की शॉर्टेज नहीं हुई थी, लेकिन इस बार बेड्स की भी शॉर्टेज होने लगी है और ऑक्सीजन की तो पूछे ही मत। अगर मैं आपको आंकड़े बताने लग गया तो वीडियो भी लंबी होगी और आप खुद भी नहीं समझ पाएंगे, लेकिन मोटा मोटा आप समझ लीजिए कि ऑक्सीजन की हमारी कैपेसिटी फुल हो चुकी है जो हम प्रोड्यूस कर सकते हैं इंडिया में, और हमारे पास प्लांट भी उतने ज़्यादा नहीं है ऑक्सीजन प्रोड्यूस करने के। तो जितने भी प्लांट्स अभी ऑक्सीजन प्रोड्यूस कर रहे हैं वो सारे फुल हो चुके हैं अपनी कैपेसिटी में। और ऑक्सीजन का जो भी इंडस्ट्रियल यूज़ होता था वो सरकार ने अभी रिसेंट कुछ टाइम में उसको मेडिकल प्रोडक्शन की तरफ आग्रह किया है कंपनी से कि आप मेडिकल ऑक्सीजन भी बनाइए और उसी की तरफ पूरा का पूरा जो आपका इंडस्ट्रियल है वो शिफ्ट कर दीजिए ऑक्सीजन का प्रोडक्शन। उसके अलावा अगर हम बात करें, जैसे कि मान के चलिए पिछले साल भी हमने देखा था कि lockdown अगर बढ़ गया था तो हमें वहीं रहना पड़ गया था बहुत सारे स्टूडेंट्स को, तो ऐसी कंडीशन की संभावना भी धीरे धीरे पनप सकती है। और इनफैक्ट मुझे लगता है कि अ, अगर जैसे मान के चलिए ये lockdown और ज़्यादा बढ़ जाते हैं और अगर आपके मन में तब आता है कि वापस आना है, तब थोड़ा सा मुझे ऐसा लगता है कि प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि वहाँ पे अगर अभी तो ट्रेन चल रही है, अगर उस समय ट्रेन नहीं चली तो मतलब कहना थोड़ा सा मुश्किल होगा। ऑल्दो ज़रूरी नहीं है कि ट्रेन्स वगैरह सब बंद कर दी जाएँ, क्योंकि इस बार थोड़ी सी कम संभावनाएं होंगी, बट रिस्क की ही बात है ये ओवरऑल। सातवां पॉइंट देखिए, मैंने पर्सनली भी महसूस करा है, आई I think कि uh, वैसे मुझे लगता है कि मेरे आसपास के लोगों में इस चीज़ का काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट देखने को मिला है पिछली बार की अपेक्षा, और लोगों की वाकई में तबीयत ख़राब हो रही है, उनको सर दर्द हो रहा है, उनकी बॉडी में थकान है, पेन है और खांसी और you know कफ वाली खांसी भी है। तो मुझे भी पर्सनली इसमें देखने को मिला है, अगर आप मेरी पर्सनल राय के बारे में पूछोगे तो। प्लस सबसे बड़ा पॉइंट ये है कि अभी जो रिसेंटली कुछ सदीक भाई ने भी एक पोल करा था, उस पर निकला था 73% स्टूडेंट्स जो कि आपके कोटा के ही फील्ड के हैं, इनफैक्ट कुछ लोग जो जाना चाहते हैं और जो कुछ लोग वहीं के हैं, 73% स्टूडेंट्स बोलते हैं कि they don't want to stay in Kota any more और वो वापस आ रहे हैं। तो ये उनका कहना है। तो आप सोच सकते हैं कि मेजोरिटी लोगों की डिसीजन क्या है और आप उस हिसाब से अपना डिसीजन भी ले सकते हैं, because majority जो सोचती है ऑलमोस्ट I mean बहुत सारे लोग पसंद करते हैं कि मेजोरिटी के साथ ही चले। तो अगर आप ये भी एक फैक्टर मानते हो तो आप इस चीज़ को भी कंसिडर कर सकते हो कि आपको मेजोरिटी लोगों के साथ ही रहना है। So 73% people are saying कि they don't want to stay in Kota and they will they want to come back. तो अगर ये सारे पॉइंट्स तो हो गए, चलिए जो कि you know factual बातें हैं। इसके अलावा देखें तो राजस्थान में फ़िलहाल महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश, इनके कंपैरिजन में अगर हम बात करें तो थोड़े से केसेस कम हैं। और उसी हालात पे अगर हम देखें तो आप जिन जो लोग वहाँ पे रह रहे हैं उनको शायद इतना एहसास नहीं हुआ होगा कि कैसा क्या है अभी कोटा में माहौल। लेकिन मुझे लगता है कि आने वाले केसेस में जितने रैपिडली ये पूरे देश में बढ़े हैं वो किसी भी राज्य में बढ़ सकते हैं, तो हमें रिस्क नहीं लेना है। प्लस अगर हम बात करें तो आपके पास फिर भी ऑप्शंस बहुत सारे हैं। अगर आप वापस भी आ जाते हैं, मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर आप वापस भी आ जाते हैं तो आपके पास ऑप्शन है कि जैसे ही चीज़ें नॉर्मल हों आप वापस से जा सकते हैं। प्लस एक और चीज़ है कि लास्ट ईयर जितनी भी चीज़ें इंस्टीट्यूट ऑनलाइन जितने भी पढ़ा रहे थे उनका तरफ से ये दावा था कि ऑफलाइन क्लासेस जैसे स्टार्ट होंगी और तो वो अपना सारा का सारा ऑफलाइन स्टार्ट कर देंगे। जो फीस थी वो पूरी की पूरी ऑफलाइन वाली ली गई थी ऑनलाइन के कोर्स को प्रोवाइड करने के बावजूद। ऑलमोस्ट सात आठ महीने उन्होंने ऑनलाइन पढ़ाया था। तो ऑल्दो ये चीज़ उनके हाथ में नहीं थी कोचिंग वालों के कि ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट हो जाए, बट फीस जो है वो ज़्यादा चली गई थी स्टूडेंट्स की। तो इस साल भी अगर आप एडमिशन ले लेते हैं अभी और फिर सेम दिक्कत अगर भगवान ना करे हो गई तो फिर आपको फिर से सेम प्रॉब्लम होगी। तो मेरा ये कहना होगा कि जो लोग अभी नहीं गए हैं कोटा वो थोड़ा सा वेट करें और अपना पहले ध्यान से देख लें, जैसे ही कंडीशन नॉर्मल होती है फिर अपना कोई डिसीजन लें, ये बढ़ेगी।